Yo what's up guys, क्या हल चाल, मेरा नाम है Ash and आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ about PUBG ban in India पहले तो बात करते हैं, reasons why PUBG was banned in India पहला reason है, लड़ाक लड़ाक के इधर जो India-China का बॉडर है, वहाँ conditions कुछ थोड़े से खराब है They are trying to infiltrate Indian land So, इसके counter में हमारी army तो मूतोर धवाब दे ही रही है And Modi जी ने decide किया कि अगर PUBG ban हो जाएगा तो उनकी economic growth भी affect हो जाएगी And I think कि China जो किया है related to corona and stuff They actually deserve that लेकिन हमने क्या गुना किया है यार जो कि आप PUBG हमसे अलग कर रहे हो इसलिए एक Indian game developer ने 4G नाम का game release कर दिया मेरे हिसाब से ये बहुत great news है लेकिन अपनी public पागल हो रही है कि Indian government को PUBG ban करने की कोई ज़रूरत नहीं थी And उन्होंने PUBG का copy करके नया game बनाया And some people are even crying about their grinds in the game Grind मतलब उनको जो gun की skins and car की skins मिले है PUBG में Okay first of all जिसने 4G game बनाया है उसने tweet किया है कि ये game का नाम is attributed to Akshay Kumar बाकी का concept same हो लेकिन हमारी engine अलग है And second of all कि Bro why are you guys crying for your gun skins Games ऐसे ही खेले जाते हैं We play games just like this Okay let me give you an example Class of Clans की बात करते हैं जब भी वो game trend में था And अप उन बहुत महनत करके town hall 10 या 11 तक लाए होंगे वगेरा वगेरा अगर तभी वो game ban हो जाती जब भी वो trend में थी तभी सारी public ज़रोती लेकिन अभी वो game ban हो गई तो who cares right नए फिर भी अभी वो game कोई-कोई लोग खेलते हैं Games are like की At some point of your life आपको वो game छोड़नी होगी And आपको ये game खेलने से पहले वो मालूम होना चाहिए And that is called gamer maturity अभी gamers की बात अलग है We play 4 to 5 games at one time in a day Gamers मतलब बड़े बड़े YouTubers and streamers भी उसमें आते है अभी देखो PUBG ban होने पर बड़े बड़े YouTubers and streamers को दुख तो हुआ है लेकिन हमें उस चीज का गुसा नहीं है बाकी की public literally रो रही है कि मैंने PUBG में ये खोया मैंने PUBG में वो खोया मेरा एक फ्रेंट तो परसो कॉल कर बता रहा थे कि भाई जिंद्योगी खतम हो गई मैं अभी जी के क्या कर ये जो चोटी चोटी चीजों का difference है ना बड़े लेवल के gamers में चोटे लेवल के gamers ये difference ये change इंडिया में सभी बड़े gamers लाने की कोशिश कर रहे है अचा बड़े टॉपिक पपजी जो अभी बैन हुआ है ना उसके उपर अभी मीटिंग होगी मुदी जी और कोरिया के प्रेजिदेंट या प्राइम मिनेस्टर के साथ ये बैन टेंपरेरी ली लगा जाएगा या फिर पर्मनेंटली कोश्टेंसेंट कमपनी का उनली 10-20% पपजी मुबाइल में शेयर था अभी टिक टॉक इंडिया में पपजी से पहले बैन किया गया और टिक टॉक को बहुत सारे कंट्रीज ने बैन किया है जैसे की अमेरिका ट्क टॉक बंध होने के अगले दिन डॉनल्ड ट्रम्प ने टिक टॉक के ओनर को एक ओफर दिया कि टिक टॉक अमेरिका खरीद रही है लेकिन वो ओफर उसने रिफिूस कर दि So India and America के साथ और पाच्छे कंट्री इसने TikTok बैन कर दिया China suffered a great loss TikTok and PUBG के साथ और 118 apps बैन हुए है इंडिया में Some of them include Shareit, WeChat, Mobile Legends, UC Browser and Shin These apps actually matter to us I personally think कि ये apps बैन नहीं होने चाहिए थी सिर्फ TikTok and PUBG was enough And now just wait guys, just you wait कुछ दिनों में इन apps के copies निकलेंगे जो Indian companies ने बनाये होंगे यही पर तो गलत जाती है इंडिया की public अभी आपको एक story बताता हो मेरी मॉम को उसकी एक friend का call आया था She was a part of some organization in Puna जो की WhatsApp के बदले एक Hindi app निकाल रहे है Ditto Like WhatsApp And वो आंटी मेरी मॉम को बोल रही थी की Pay 101 rupees and 10 जन को यह app share करो And उनके phone में download करवाओ You will get your 10 rupees back each person I mean this is wrong यार They are running after money अच्छा ठीक है आपको इंडिया का development करने में help करनी है लेकिन आप अपनी कुछ नई चीज इन्वेंट करो न यार आप अपना कोई नया app इन्वेंट करो ओके यहाँ पर मैं invent something new को gaming industry में लेके जा रहा हूँ अभी आप पूछोगे कि कोई Indian game developer इंडिया पे based game क्यों नहीं release कर रहा यानि कि अपना खुद का दिमाग लगा के एक नया ही game बनाना Well, reason is simple हम लोग ना बहुत हरामी है Even if we release a game worth 50 rupees Public वो game को hack करके यानि कि piracy करके वो game free में download करने की कोशिश करेगी ही That is why इंडिया में gaming industry नहीं है And कोई एक game आया तो वो ही सब खेलने बैट जाते है Coding सीखते समय गेम developing का option पकड़ा ही नहीं जाता Cause वो field में पैसे ही नहीं career बना ही नहीं सकते भई जब तक corruption and piracy नहीं रुकती ना इंडिया में मेरे को नहीं लगता इंडिया में gaming आ सकती है मेरे को इंडियान पब्लिक या इंडियान gaming industry के बारे में बेज़ती नहीं करना चाता लेकिन this is the truth and बड़े बड़े YouTubers and streamers and even मेरे जैसे gamers are trying to change this truth Well let's wait for the announcement of PUBG कि वो permanently banned हो रहा है कि it is just temporary And see you guys in the next video with such topic until then peace out Well if you like this video अच्छी लगी हो तो like and subscribe करिये Well my next topic is going to be best old mobile games So give me some names in the comments Don't spread hate and dab on haters